नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ट्वेल्थ ऑफ Jan Wednesday के डेटा एनालिसिस की वीडियो के लिए। आज है 11 जनवरी ट्यूसडे। ये जो डेटा निकल के आया है इसको एक बार डिकोड करने की कोशिश करेंगे, कंक्लूजन निकालेंगे as per smart money data तेज़ी का है कि मंदी का है। उसके बाद एक लेवल निकालेंगे जिसके बाद डिसाइड करेंगे कि भैया हमें डेटा को प्ले करना है कि नहीं करना है। उस लेवल के बेसिस पे अगर आप बाई और सेल करते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है पहले किसी सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट से ज़रूर सलाह ले लें, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ और ये जो डेटा एनालिसिस की वीडियो बना रहा हूँ ये एजुकेशन के पर्पज़ से बना रहा हूँ। आप बाई सेल करते हैं तो आपके प्रॉफिट एंड लॉस का मैं जिम्मेदार नहीं होऊंगा। तो आइए एक एक करके पकड़ते हैं इनको, कैरम के चारों खिलाड़ियों को, क्लाइंट को, एफ आईज़ को, प्रोज को, डी आईज़ को। क्या किया इन्होंने। क्लाइंट की स्टॉक फ्यूचर की वॉल्यूम कुछ खास है नहीं, इंडेक्स फ्यूचर की वॉल्यूम कुछ खास है नहीं, तो इनको काउंट करने की ज़रूरत नहीं है। कॉल भी बाई करके गए हैं, पुट भी बाई करके गए हैं, कॉल थोड़ी ज़्यादा बाई करके गए, तो मिक्स टाइप का डेटा है। कुछ खास आज के लिए स्पेशली इंडिकेशन नहीं है क्लाइंट की तरफ से। एफ आईज अच्छी खासी क्वांटिटी में स्टॉक फ्यूचर निकाल के गए हैं और पुट थोड़ी ज़्यादा राइट की है, तो इनका भी मिक्स टाइप का डेटा है, बट थोड़ा मैं बेयरिश बोलूँगा क्योंकि स्टॉक फ्यूचर निकालना मेरे लिए बड़ी बात है। जब मैं डेटा की रीडिंग करता हूँ एटलीस्ट मैं स्टॉक फ्यूचर को बहुत अहमियत देता हूँ। प्रोज की बात करें तो कॉल अच्छी खासी क्वांटिटी में राइट करके गए हैं और बाकी कोई ख़ास इतना कुछ डेटा वॉल्यूम में है नहीं। डी आईज तो वैसे ही पार्टिसिपेट नहीं करते। तो आइए देखते हैं नेट बेसिस पे हमारे पास क्या बचा है। नेट बेसिस में इंडेक्स फ्यूचर में जो था वैसा का वैसा ही है, कोई ख़ास चेंजेस है नहीं, कुछ ज़्यादा लेटेस्ट डेवलपमेंट इसमें आज के दिन नहीं हुई है, तो मैं इसको ना ऊपर बोलूँगा ना नीचे बोलूँगा। कॉल साइड की तरफ आते हैं तो कॉल साइड में आप देखेंगे तो प्रोज एंड एफ आईज़ ये आमने सामने हो गए हैं, बाकी इनका तो कोई इतना खास कुछ डेटा है नहीं। Seventy one thousand contract F I के बाई साइड में है, minus eighty thousand contract pros के राइटिंग में है। तो इसमें थोड़ा वेटेज मैं एफ आईज़ को ज़्यादा देता हूँ क्योंकि एफ आईज़ की मनी पावर प्रोज से थोड़ी ज़्यादा होती है, जो एच एन आई क्लाइंट वगैरह होते हैं। और वे मैंने बहुत बार देखा है कि एफ आईज़ जो है पैंट उतार देते हैं इन लोगों की। तो कॉल साइड के हिसाब से डेटा तेज़ी का है, बट कोई ऐसा डेटा नहीं है जिससे बोल दिया जाए कि भाई कल तेज़ी होगी, क्योंकि जो एग्जिस्ट करता था उतना ही है, कोई ज़्यादा फालतू क्रिएट नहीं किया है इन्होंने। और आज भी ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट होने के बावजूद भी, अ, बढ़ा नहीं पाए NIFTY BANKNIFTY को, और ऊपर से अब राइटिंग में आ गए हैं प्रोज। तो या तो आप इसको न्यूट्रल कह लीजिए या फिर न्यूट्रल टू बुलिश कह लीजिए, कोई ज़्यादा इसमें दम दिख नहीं रहा।
यहाँ आते हैं तो यहाँ भी एफ आईज़ ने जो पुट बाइंग कर रखी है वो धीरे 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 हल्की करते जा रहे हैं और प्रोज ने भी अपनी पुट बाइंग बढ़ा ली है और यहाँ से क्लाइंट भी निकलते जा रहे हैं। तो ये भी डेटा जैसा का वैसा ही है, ज़्यादा कोई ख़ास यहाँ से भी कुछ भी नहीं निकल के आ रहा। तो मतलब डेरिवेटिव से कोई इंडिकेशन ही नहीं आ रही है भाई, डेटा तेज़ी का है कि मंदी का। अब आप पूछे तो हाँ ये डेटा मंदी का है, अभी भी एक lakh thirty six thousand contract put में एफ आईज़ के बाई साइड में है और अच्छा खासा खाना पड़ा हुआ है इनके पास। आप देखेंगे ये ऊपर की तरफ मटन बिरयानी है, नीचे की तरफ चिकन बिरयानी है, minus one lakh eight, minus one lakh five. तो मार्केट अगर गिरता है तो एफ आई अच्छा खासा पैसा कमा जाएंगे भाई। नीचे की तरफ आते हैं, हाँ यहाँ से ज़रूर मैं बोलूँगा डेटा थोड़ा मंदी का है, बट अभी भी one lakh thirty thousand contract long की तरफ है, बट ये वन लाख नाइन्टी से घट घट के घट घट के वन लाख थर्टी की तरफ बच गए। तो इसको देखते हुए ज़रूर मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा मार्केट गिर सकता है। बाकी डेटा मेरे लिए अगर आप मुझसे के कंक्लूजन पूछें तो न्यूट्रल टू बेयरिश है, साइडवेज टू बेयरिश कह लीजिए आप, न्यूट्रल टू बेयरिश नहीं, साइडवेज टू बेयरिश कि भाई ना ऊपर रहेगा ना नीचे रहेगा, बस थोड़ा सा नीचे रह सकता है। तो कुल मिला के बात ये आती है दोस्तों, अब इस डेटा को प्ले कैसे करना है। तो इस डेटा को प्ले करने का लेवल है दोस्तों सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी या फिर अट्ठारह हज़ार आप ले लीजिए। अट्ठारह हज़ार के नीचे रहे तो सेल करिए और वहाँ से ऐसे लगा लीजिए पच्चीस तीस पॉइंट का। ऐसे ही BANKNIFTY अगर thirty seven thousand three hundred को ब्रेक करता है तो वहाँ भी आप सेल की पोजीशन बना सकते हैं अपनी नीचे की तरफ। बस यही है। और दो सौ, दो सौ, ढाई सौ पॉइंट के लिए BANKNIFTY और सत्तर अस्सी पॉइंट के लिए NIFTY. इस डेटा के बेस पे तो इतना ही दम दिख रहा है, बाकी तो कुछ मुझे इसमें नज़र आ नहीं रहा। जो यहाँ पे डेटा है, हाँ एफ आई स्टॉक फ्यूचर अच्छे खासे निकाल के गए हैं, तो ये ज़रूर थोड़ा सा मन में निकाल डाउट क्रिएट कर रहे हैं कि भाई नीचे की तरफ गिरावट होनी चाहिए। चलिए, थैंक यू वेरी मच.